नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी और आज की इस वीडियो में हम रेलवे ntpc cbt 1 का जो एग्जाम हुआ है उसके 133 शिफ्ट के जीके के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर उसकी आपको लिंक मिल जाएगी, तो वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आज ये हमारा भाग दो होगा, इसमें भी हम लोग दो शिफ्ट में पूछे गए प्रश्न यानी कि टोटल 80 प्रश्नों को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। आने वाले समय में चाहे आपको ग्रुप डी का एग्जाम देना हो, ntpc cbt 2 का एग्जाम देना हो या अगर कोई अन्य एग्जाम भी देना हो तो उन सभी के लिए यह सीरीज काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इसकी जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या KV GuruJi dot in के ऊपर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया, बहुत ही ज़्यादा आसान, कि निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है। तो देख सकते हैं, सफारी की बात करें, ओपेरा की बात करें, मोजिला फायरफॉक्स की बात करें, ये सारे हमारे वेब ब्राउजर होते हैं। वेब ब्राउजर का सिंपल सा मतलब होता है कि जिसमें आप लोग कोई भी वेबसाइट वगैरह का नाम डाल करके वहां पर चीज़ों को सर्च करते हैं। तो बात करते हैं गूगल की, तो गूगल हमारा एक सर्च इंजन है। तो यहाँ पर थोड़ा सा एक पॉइंट और आप लोग ध्यान रखेंगे कि अगर गूगल के आगे क्रोम ऐड कर दिया जाए तो ये भी हमारा हो जाएगा एक वेब ब्राउजर। हालांकि गूगल हमारा एक सर्च इंजन है, तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जापान में जापान के सम्राट अकिहितो के द्वारा राजगद्दी के त्याग के साथ शुरू हुए नए साम्राज्यिक युग को डैश डैश के रूप में जाना जाता है। अब ये आपका 2019 में शुरू हुआ था, उसके बाद में कई सारे परीक्षाओं में ये ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो ध्यान रखिएगा, जो नया युग शुरू हुआ है इसका नाम है रीवा। क्या नाम है? नया युग का नाम है रीवा। यहां पर आप देख सकते हैं कि सम्राट नए बन गए हैं जिनका नाम है नारुहितो। इससे पहले जो युग चल रहा था उसका नाम था हिसेई और इसके सम्राट थे आकिहितो। तो आकिहितो के पुत्र हैं नारुहितो, जो कि नए सम्राट बने और नए युग की शुरुआत हुई है रीवा की। तो ऑप्शन यहां पर सी हो जाएगा करेक्ट। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि 18 सितंबर तक Unacademy के ऊपर आपका बहुत ही शानदार ऑफर चल रहा है। तो अगर आपको यहां पर किसी भी प्रकार के रेलवे एग्जाम का कोर्स खरीदना है या फिर अगर आपको कोई भी Unacademy के ऊपर कोर्स खरीदना है तो आप लोग यहां पर कोर्स को परचेज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, मेरा कोड है यहां पर KV10। जैसे ही आप लोग इस कोड का यूज करेंगे आपको 10% का तुरंत Discount मिलेगा और अगर आप मेरे कोड का यूज करते हैं तो 10% का आपको मेरी तरफ से कैशबैक भी मिलेगा। Unacademy की तरफ से भी आपको 10% का इस समय Discount दिया जा रहा है। तो अगर आपको यहाँ पर कोई भी कोर्स खरीदना है तो आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, उसके ऊपर आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और मेरी कोशिश होगी कि आपको यहाँ पर किसी भी कोर्स के ऊपर मैक्सिमम Discount दिला सकूं। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि Unacademy के ऊपर मेरी डेली लाइव क्लासेज होती हैं। अगर आपको रेलवे ग्रुप डी या फिर आपको SSC जीडी या आपको ntpc CBT 2 का एग्जाम देना है तो आप मेरी क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। ये क्लासेस बिल्कुल फ्री हैं, यानी कि इनके लिए आपको कुछ भी पे करने की आवश्यकता नहीं है। हर क्लास आपका एक प्रकार का लाइव टेस्ट होता है, तो यहाँ से आप अपनी तैयारी का विश्लेषण भी कर सकते हैं। नीचे आपको मेरी Unacademy की प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, बस उसके ऊपर आप लोग मुझे क्लिक करिए, उस लिंक के ऊपर क्लिक करिए और Unacademy के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, तो अगर आपको किसी भी कोर्स के ऊपर Discount चाहिए तो आप लोग इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। यूपीएससी कैटेगरी में इस समय बहुत ही शानदार ऑफर है, तो अगर आपको या आपके किसी जानने वाले को यूपीएससी का सब्सक्रिप्शन लेना है तो वह भी आप यहां से परचेज कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत का जो पहला सुपर कंप्यूटर है इसका नाम क्या है? तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है, इसका नाम है परम 8000। क्या नाम है? परम 8000 नाम है। सीडेक के द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में को इसका निर्माण किया गया था और सीडेक का मतलब होता है centre for development of advance computing, जो कि आपको मिलेगी पुणे में। तो ध्यान रखिएगा नब्बे इक्यानवे में इसका निर्माण हुआ था और ये हमारे देश का पहला सुपर कंप्यूटर था, नाम है परम 8000। अच्छा, इस समय हमारे देश का जो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है इसका नाम है परम सिद्धि एआई, जिसको आपके सीडेक ने एनवीडिया कंपनी के साथ में मिलकर के बनाया है। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2020 के अनुसार संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? तो देखिए, नवंबर 2020 की बात करें, वर्तमान की बात करें या फिर हम लोग 2025 तक की बात करें तो इस पद पर हमारे रहेंगे एंटोनियो गुटेरस, पुर्तगाल देश के हैं। इनके बारे में आपको ध्यान रखना है और जब तक ये बदलेंगे संभवतः आप सभी लोग किसी ना किसी एग्जाम में सेलेक्ट भी हो जाएंगे। तो ऑप्शन यहाँ पर डी एंटोनियो गुटेरस हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस देश में सबसे सफल सहकारी कृषि है? तो देखिए, अगर हम लोग कोऑपरेटिव एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो ये आपको दुनिया में सबसे सफल देखने को मिलेगा रसिया में, लेकिन रसिया ऑप्शन में नहीं है। तो दूसरे नंबर पर जो सबसे सफल देश है उसका नाम है डेनमार्क, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी भारत की सबसे ऊंची चोटी है? आप सभी को पता होगा कि वैसे हमारे देश की सबसे ऊंची चोटी केटू है, लेकिन वो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। तो वैसे अगर हम लोग बात करते हैं इन ऑप्शन के आधार पे तो कंचनजंगा हमारे यहाँ की सबसे ऊंची चोटी है। ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। देख सकते हैं माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, फिर केटू है, उसके बाद में आता है कंचनजंगा, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस अफ्रीकी देश ने विश्व मलेरिया दिवस के अवसर पर बच्चों को रोग के प्रभाव से मुक्त करने हेतु पहला मलेरिया वैक्सीन लॉन्च किया? बहुत ही शानदार प्रश्न। तो ध्यान रखिएगा इस देश का नाम है मालावी। क्या नाम है? मालावी इस देश का नाम है। तो ऑप्शन यहां पर हमारा सी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि भारत सरकार के कौशल विकास कार्यक्रम का नाम क्या है? तो भारत सरकार के कौशल विकास कार्यक्रम की बात करते हैं तो इसका नाम है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। क्या नाम है? प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। तो ऑप्शन हमारा डी होगा यहाँ पर करेक्ट। और प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की बात करें तो 2015 में इसकी शुरुआत हुई है और टारगेट ये है कि 2022 तक 40 करोड़ युवाओं को यहाँ पर स्किल ट्रेनिंग दी जाएगी और उस स्किल ट्रेनिंग के अनुसार उनको मिलेगा जॉब। तो अगर आप में से भी किसी ने इस ट्रेनिंग को प्राप्त किया है तो आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं। अगला प्रश्न है कि 2018 के विश्व पर्यावरण दिवस का फोकस डैश डैश था। तो यहाँ पर फोकस की बात करते हैं तो ये फोकस था प्लास्टिक प्रदूषण। क्या था? प्लास्टिक प्रदूषण इसका फोकस था, यानी कि विषय था। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। फिलहाल के लिए आपको ध्यान रखना है कि 2021 का थीम है इकोसिस्टम रिस्टोरेशन और इस साल का जो हमारा मेजबान देश है उसका नाम है पाकिस्तान। 5 जून 1974 को पहली बार विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में स्वच्छंदता, समानता और बंधुत्व की जो अवधारणाएं हैं इनको हमने किस देश से लिया हुआ है? तो आप सभी ने पढ़ा होगा कि सत्रह सौ नवासी में हुई थी फ्रांस की क्रांति और फ्रांस की क्रांति से ये शब्द हमने लिया हुआ है। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा इक्वालिटी, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी, ये जो तीनों शब्द हैं ये हमने फ्रांस की क्रांति से लिए हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रूर क्षेत्र डैश डैश का सबसे महत्वपूर्ण औद्योगिक क्षेत्र है। ये प्रश्न बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। ध्यान रखिएगा जो रूर औद्योगिक क्षेत्र है ये आपको जर्मनी में देखने को मिलेगा। कई बार इसको राइन रूर इंडस्ट्रियल एरिया भी कहा जाता है क्योंकि राइन नदी आपके जर्मनी से बहती है। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस रक्त समूह वाले लोगों को सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता माना जाता है, यानी कि जो सभी प्रकार के ब्लड को एक्सेप्ट कर सकते हैं, तो ये हमारा होता है ए बी पॉजिटिव। क्या होता है? ए बी पॉजिटिव होता है। अगर मैं आपसे कहूं कि सार्वभौमिक दाता कौन होता है तो ये होता है ओ निगेटिव। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन यहां पर फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। बाकी रक्त के बारे में आपने पढ़ा होगा कि जो हमारा ब्लड ग्रुप होता है सबसे पहले कार्ल लैंडस्टीनर महोदय के द्वारा इनकी खोज की गई थी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक बाघ संरक्षित क्षेत्र है? तो देख सकते हैं जिम कार्बेट नेशनल पार्क है, ये हमारा बाघ संरक्षित क्षेत्र भी है, यानी कि टाइगर रिजर्व भी है। बाकी सारे आपके टाइगर रिजर्व नहीं है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। वैसे टाइगर रिजर्व के ऊपर एक मैंने बहुत ही डिटेल में वीडियो बना रखी है, अगर आप देखना चाहें तो आई बटन पर आपको उसकी भी लिंक यहाँ पर मिल जाएगी। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2020 में किसको steel authority of India limited का अगला अध्यक्ष चुना गया? तो इनका नाम है सोमा मंडल। 1 जनवरी 2021 से इन्होंने अपना कार्यभार भी संभाल लिया है। बात करते हैं steel authority of India limited की, तो ध्यान रखिएगा ये हमारी एक महारत्न कंपनी है। कैसी है? महारत्न कंपनी है और सोमा मंडल इसकी पहली महिला अध्यक्ष बनी है, तो डी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वराज प्राप्ति का आह्वान किया गया था? तो ये जो आह्वान है ये 1906 में हुआ था। ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो उस समय दादा भाई नौरोजी ने इस सत्र की अध्यक्षता की थी और ये अधिवेशन हुआ था 1906 में, तो सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है आपका, गायब हो गया क्या भाई प्रश्न? अच्छा, एक किताब के बारे में पूछा था, मैं आपको बता देता हूं। देखिए किताब का नाम था फर्दर एक्सकेवेशन एट मोहनजोदाड़ो। पूछा गया था कि ये जो हमारे जे एच मैके साहब हैं इन्होंने कौन सी किताब लिखी थी, तो ध्यान रखिएगा ये काफ़ी टफ प्रश्न था। तो ये हमारे ब्रिटिश मूल के एक आर्कियोलॉजिस्ट थे जिनके द्वारा लिखी गई किताब है फर्दर एक्सकेवेशंस एट मोहनजोदाड़ो, तो इसके बारे में आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि इनमें से भारत के किस वायसराय ने निर्वाचित स्थानीय सरकारी निकायों के सृजन की पहल की थी? तो कौन है ये? इनका नाम है लॉर्ड रिपन। तो पंचायती राज व्यवस्था हमारे यहाँ पर लगभग शुरू की गई थी इन्हीं के द्वारा। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। इसके अलावा आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था उसको भी हटाने में जो अहम योगदान है वह लॉर्ड रिपन को ही जाता है, तो ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की शुरुआत सबसे पहले इन्हीं के द्वारा की गई थी और जो फैक्ट्री अधिनियम है वह भी इन्हीं के द्वारा लाया गया था। अगला प्रश्न है कि भारत का जो संविधान दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो संविधान दिवस हर साल हम लोग 26 नवंबर को मनाते हैं। ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। अब सवाल ये उठता है कि 26 नवंबर को संविधान दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि जो हमारी संविधान सभा थी उसने भारत के संविधान का निर्माण इस दिन तक कर दिया था और आपके इसके सौंप दिया था, तो इसीलिए 26 नवंबर को ये मनाया जाता है। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चूने के पानी का रासायनिक सूत्र क्या है? तो भैया जो लोग चूना वगैरह खाते हैं उनको जरूर पता होना चाहिए। इसका फार्मूला होता है सी ए ओ एस का होल ट्वाइस। तो चूने के पानी का फार्मूला पूछा जाए या बुझे हुए चूने का फार्मूला पूछा जाए, इसका सिंपल सा मतलब होता है सी ए ओ एस का होल ट्वाइस। आपने देखा होगा कि एक आपका खड़ा चूना होता है, तो खड़े चूने का फार्मूला होता है सी ए ओ। क्या होता है? सी ए ओ। इसे आप लोग पानी में अगर घोलते हैं तो देखते होंगे बहुत ही तेजी के साथ में ये उबलता है और उसके बाद में जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है इसी का नाम होता है सी ए ओ एस का होल ट्वाइस। अगला प्रश्न है कि सितंबर 2019 में तेलंगाना का राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया था? तो ये बनी थी तमिलिसाई सुंदरराजन। क्या नाम है? तमिलिसाई सुंदरराजन नाम है। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत की जो पहली सुपरफास्ट ट्रेन है इसका नाम क्या था? तो ध्यान रखिएगा इस ट्रेन का नाम था डेक्कन क्वीन। क्या नाम था? डेक्कन क्वीन इस ट्रेन का नाम है। और ये जो हमारी ट्रेन है 1 जून 1930 को लॉन्च की गई थी। किसके बीच में ये चलती है? तो मुंबई से पुणे को ये जोड़ती है। किसको? मुंबई से पुणे को जोड़ती है। तो ध्यान रखिएगा हमारे यहाँ की पहले सुपरफास्ट ट्रेन थी, नाम है इसका डेक्कन क्वीन।
अगला प्रश्न है कि मानव विकास सूचकांक 2019 में कौन सा देश सबसे आगे है? तो ध्यान रखेंगे आप लोग, सबसे आगे जो देश है इसका नाम है नॉर्वे। तो नॉर्वे 19 में भी था, 20 में भी सबसे आगे था, लेकिन आपको अपने देश के ऊपर भी फोकस रखना है। हमारा देश पिछले साल था 131वें स्थान पर। अच्छा, कौन जारी करता है मानव विकास सूचकांक, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है। तो ध्यान रखेंगे आप लोग कि मानव विकास सूचकांक यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी करता है। कौन करता है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत में जो ब्रिटिश महिलाओं को समर्पित एक पेंटिंग है इन मेमोरियम, इस पेंटिंग को किसने बनाया था? तो ध्यान रखेंगे ये जो पेंटिंग है इसको बनाया था जोसेफ नोएल पैटन ने। क्या नाम है? जोसेफ नोएल पैटन ने। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं ये वो पेंटिंग है जो कि नोज, जोसेफ नोएल पैटन ने बनाया था। टफ प्रश्न था वैसे ये, तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रॉबर्ट हुक ने किसकी खोज की है? भैया बायोलॉजी का ये सबसे कठिन वाला प्रश्न है, तो कई लोग इसको गलत कर देते हैं। ध्यान रखिएगा इसकी रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले सेल की खोज की थी जिसे हम लोग कोशिका कहते हैं, तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक के द्वारा डेड सेल में आपकी कोशिका की सबसे पहली बार खोज की गई थी। कई बार पूछा जाता है कि कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो इसे हम लोग साइटोलॉजी कहते हैं। लेकिन अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि सबसे पहले जीवित कोशिका किसने खोजी थी, तो ये खोजी थी एंटोन वान लिवेनहॉक ने सोलह सौ चौहत्तर में। तो काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि थुम्बा को डैश डैश की उपस्थिति के कारण रॉकेट लॉन्च के लिए आदर्श स्थल के रूप में चुना गया था। तो पहले समझिए थुम्बा क्या है। अगर आप लोग सर्च करेंगे या आपने पहले पढ़ा होगा तो इसे कहा जाता है Thumba equatorial rocket launching centre, और ये आपका इक्वेटोरियल इलेक्ट्रोजेट के कारण चुना गया था केरल में। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अब इसका मतलब है क्या? देखिए अगर हम लोग थुम्बा की बात करते हैं, यानी कि जो यहाँ पर आपका स्पेस सेंटर है, इससे मुख्य रूप से साउंडिंग रॉकेट, साउंडिंग रॉकेट का मतलब होता है जो आपके एक्सपेरिमेंट वगैरह के लिए किए जाते हैं, उन रॉकेट को लॉन्च किया जाता है। अब अगर हम लोग इलेक्ट्रो, इक्वेटोरियल इलेक्ट्रोजेट की बात करते हैं तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये जो लाइन है यहाँ पर, इसी लाइन को कहा जाता है इक्वेटोरियल इलेक्ट्रोजेट। तो ये एक प्रकार की हमारी हवा होती है जो कि पूरब की ओर बहती है दिन के समय में, और जब आप इस रीजन में किसी भी स्थान से कोई रॉकेट वगैरह को लॉन्च करते हैं तो उसे आपकी ये हवा भी करती है सपोर्ट। तो इसीलिए थुम्बा में इसकी स्थापना हुई थी। डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जीएसटी किस प्रकार का कर है? तो बिल्कुल आसान सा प्रश्न है, जीएसटी इनडायरेक्ट टैक्स है, तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। एक जुलाई 2017 को इसको लागू किया गया था, ये भी आपको ध्यान ही रखना है। और जो संशोधन हुआ था उसे हम लोग एक सौ एकवें संविधान संशोधन के द्वारा के नाम से जानते हैं, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अब देखिए इसमें कई सारे आपके टैक्स रिप्लेस हो गए थे, जैसे कि एक्साइज हो गया, कस्टम हो गया, वैट हो गया, स्टेट के जो एक्साइज थे इन सबको इसने रिप्लेस कर दिया था, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि चिश्ती सिलसिला के सबसे महत्वपूर्ण शिक्षकों में से एक शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह डैश डैश में स्थित है। तो आप सभी ने पढ़ा होगा इनके बारे में। इनकी जो दरगाह है वो आपको मिलेगी राजस्थान के अजमेर में। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के नाम से इनको हम लोग जानते हैं। ये पर्सियन सूफी संत थे और इनकी जो आपकी दरगाह है वो अजमेर में देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न है कि नेत्र लेंस की अत्यधिक वक्रता यानी कि जो टेढ़ापन डैश डैश का कारण बन सकता है। तो देखिए, नेत्र लेंस की जो अत्यधिक उग्रता होती है या अगर उसमें टेढ़ापन आ जाता है तो ये आपके मायोपिया का कारण बनता है। मायोपिया का मतलब होता है निकट दृष्टि दोष। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका बी हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं नॉर्मल विजन में जो आपकी इमेज होती है वो रेटिना के ऊपर बनती है, लेकिन जब कोई व्यक्ति मायोपिया से पीड़ित होता है तो जो इमेज बनती है आपकी आंखों में वो रेटिना के पहले बन जाती है। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बाइल किससे स्रावित होता है? तो बाइल जूस के बारे में आप सभी ने पढ़ा होगा, ये हमारा स्रावित होता है लीवर से। कहाँ से? ये आपके लीवर से निकलता है। लेकिन कई बार यह भी पूछा जाता है कि बाइल स्टोर कहाँ पर होता है? तो ध्यान रखिएगा भैया, ये स्टोर होता है पित्ताशय में। कहाँ पर? गाल ब्लैडर में ये स्टोर होता है, लेकिन निकलता है ये आपके लीवर से। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस राज्य के शासक के निर्वासन को शरीर से आत्मा बाहर निकलती है के तौर पर परिभाषित किया गया है? तो आप सभी को पता होगा कि जो हमारा अवध था उसके जो आखिरी शासक थे बहादुर शाह जफर, उनको जब बाहर कर दिया गया था, यानी कि ये जब हमारा ये बाहर हो गए थे तो इसी को माना जाता है कि शरीर से आत्मा बाहर निकल गई थी। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। सॉरी, बहादुर शाह जफर नहीं नाम था, वाजिद अली शाह इनका नाम था। तो ध्यान रखिएगा ये ग्यारहवें और अंतिम नवाब थे आपके अवध के, और इनको बाहर कर दिया गया था 11 फरवरी 1856 को। आप सभी को पता होगा कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लाया गया था लॉर्ड डलहौजी के द्वारा, और उसके अंतर्गत इन्होंने बहुत सारे स्थानों पर कब्जा भी कर लिया था। तो 1856 में अवध के जो शासक थे, नाम इनका था वाजिद अली शाह, इनको भी निर्वासित कर दिया गया था। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सांसद आदर्श ग्राम योजना के प्रेरणा स्रोत कौन है? तो ये जो योजना है इसके प्रेरणा स्रोत है महात्मा गांधी जी। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। सांसद आदर्श ग्राम स्कीम के बारे में आप पहले ये ध्यान रखिएगा कि 11 अक्टूबर 2014 को इसको लॉन्च किया गया था। उद्देश्य ये था कि जो भी हमारे सांसद होंगे वो अपने एरिया में किसी एक गांव को गोद लेंगे। गोद लेने का मतलब है कि उसको डेवलप करेंगे अच्छे तरीके से, तो इसी के लिए इसको लॉन्च किया गया था। 2016 तक एक गांव को और 2019 तक तीन गांवों को विकसित करना था। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एचटीटीपी का पूरा नाम क्या है? तो एचटीटीपी की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या नाम है? Hyper text transfer protocol. तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किसने किया था? आप सभी को ध्यान रखना है कि 28 दिसंबर 1885 को ए ओ ह्यूम यानी कि एलन ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किया गया था। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी हो जाएगा करेक्ट। डब्ल्यू सी बनर्जी इसके पहले अध्यक्ष थे, जो कि अधिवेशन हुआ था मुंबई में, तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चंद्रयान टू को लॉन्च करने के लिए किस लॉन्च यान का उपयोग किया गया था? तो चंद्रयान टू की बात करें, चंद्रमा के लिए हमारा दूसरा मिशन था, इसको लॉन्च किया गया था 22 जुलाई 2019 को, और जो यहाँ पर लॉन्च यान यानी कि रॉकेट यूज हुआ था उसका नाम था G S L V mark three M one. क्या नाम था? G S L V mark three M one. तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो G S L V mark three M one है, इसे हम लोग बाहुबली या फैट बॉय के नाम से भी जानते हैं। तो इसके बारे में आप लोग ध्यान रखेंगे कि 22 जुलाई 2019 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसको लॉन्च किया गया था। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा शुरू किए गए सामाजिक आंदोलन का नाम क्या है? तो ध्यान रखेंगे इस आंदोलन का नाम था ग्रीन गुड डीड्स। क्या नाम है? ग्रीन गुड डीड्स इसका नाम था। तो ऑप्शन यहां पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। तो दरअसल यह एक प्रकार का आपका ऐसा कैंपेन था जिसका उद्देश्य था कि पर्यावरण के बारे में लोगों को जागरूक किया जा सके और जो हमारा पर्यावरण का संरक्षण है उसमें लोगों की भागीदारी को सुनिश्चित किया जा सके। तो इसी के लिए अभियान की शुरुआत हुई थी। वर्तमान में हमारे वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्री हैं, नाम उनका है भूपेंद्र यादव, और इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो प्रकाश जावड़ेकर जी का इन्होंने स्थान लिया है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार के द्वारा भारतीय छात्रों में वैज्ञानिक प्रकृति व नवाचार निर्मित करने के लिए एटीएल लैब की शुरुआत की गई। तो एटीएल का पूरा रूप क्या है? तो एटीएल का पूरा मतलब होता है अटल टिंकरिंग लैब। क्या नाम है? अटल टिंकरिंग लैब। तो ऑप्शन यहां पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस प्रसिद्ध लेखिका ने माधवीपुरी उपनाम का इस्तेमाल किया है? तो इनका नाम है कमला दास। बस ध्यान रखिएगा, टफ प्रश्न है वैसे। तो कमला दास इनका नाम है और इन्होंने माधवीपुरी उपनाम से लेखन कार्य किया था। तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि यूनेस्को के द्वारा जो आपका सांची स्तूप है इसको विश्व धरोहर स्थल कब घोषित किया गया था? तो इसे घोषित किया गया था उन्नीस सौ नवासी में। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आप लोग ध्यान रखिएगा, ये देख सकते हैं सांची का स्तूप जो कि आपको मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में मिलेगा। सम्राट अशोक ने तीसरी शताब्दी के दौरान इसका निर्माण करवाया था। दो सौ रुपए के नए नोट पर भी आपको ये देखने को मिलेगा और उन्नीस सौ नवासी में ये शामिल हुआ था। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लिए प्रतिष्ठित राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए भारतीय कुश्ती महासंघ के द्वारा अनुशंसित महिला पहलवान का नाम बताइए, यानी कि किसको रिकमेंड किया गया था। तो यहाँ पर नाम भेजा गया था विनेश फोगाट का और इन्होंने ही इसको जीता भी था, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। वैसे पिछले साल 5 लोगों को पुरस्कार मिला था, रोहित शर्मा है, मरियप्पन थंगावेलू है, मनिका बत्रा है, विनेश फोगाट है और महिला हॉकी टीम की कप्तान थी रानी रामपाल, तो डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से कौन फूट लूज उद्योग का एक उदाहरण है? तो ऑप्शन यहां पर आपका डी यानी कि कंप्यूटर चिप हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, अब सवाल यहां पर यह उठता है कि फूट लूज उद्योग है क्या? तो देखिए, पैर ढीला होना इसका मतलब नहीं है, इसका मतलब सिंपल सा ऐसा होता है कि आप किसी फैक्ट्री को स्थापित करते हैं बिना इस चीज़ को चेक किए कि वहाँ पर रिसोर्स कैसा है, वहाँ पर लैंड कैसा है, लेबर कैसे है या वहाँ पर आपके धन कैसे लगेंगे, इन सबको बिना कंसीडर किए हुए अगर आप किसी भी इंडस्ट्री को स्थापित करते हैं तो इसे कहा जाता है फूट लूज इंडस्ट्री। जैसे आपके हीरे का व्यवसाय हो गया, कंप्यूटर चिप्स हो गया, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग हो गए, तो ये सारे हमारे फूट लूज इंडस्ट्री के एग्जाम्पल हैं। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जातक कथाएं डैश डैश से संबंधित हैं, तो ध्यान रखिएगा जो जातक कथाएं हैं ये हमारे बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। पहले भी ये प्रश्न कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे 2019 में भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया था? तो ध्यान रखिएगा अटल बिहारी वाजपेयी जी को 2015 में मिला था, बाकी डॉक्टर भूपेन हजारिका, प्रणब मुखर्जी साहब और नानाजी देशमुख इनको 2019 में मिला था। तो ऑप्शन यहां पर आपका सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इंडियन प्रीमियर लीग 2020 का जो खिताब है इसको किसने जीता? तो इंडियन प्रीमियर लीग का जो खिताब है इसको जीता था मुंबई इंडियंस ने पिछले साल। ऑप्शन यहां पर बी हो जाएगा करेक्ट। देख सकते हैं जो फाइनल मुकाबला है ये दिल्ली कैपिटल और मुंबई इंडियंस के बीच में हुआ था और पांचवीं बार मुंबई इंडियंस ने यह खिताब जीता था। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान डैश डैश में स्थित है। तो जिम कार्बेट की बात करते हैं, ऊपर अभी हम लोगों ने पढ़ा ही है कि यह हमारा एक टाइगर रिजर्व भी है और ये मिलेगा उत्तराखंड में। 1936 में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी ध्यान रखिएगा, और इसे हम लोग हेलीस नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं। तो ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो आप सभी को पता होगा कि जो हमारे संविधान सभा है उसके गठन के सबसे पहली मांग डॉक्टर के एम मुंशी जी के द्वारा की गई थी 1934 में, और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात करते हैं तो हमारे भारतीय संविधान के ये जनक माने जाते हैं। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बेरी बेरी नाम का जो रोग है ये किसकी कमी के कारण होता है? तो बेरी बेरी की बात करें, ये विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। बाकी सारे यहाँ पर जो विटामिन हैं और उनकी कमी से होने वाले रोग हैं उनके नाम मैंने मेंशन कर दिए हैं, तो अगर आप लोग चाहें तो इसे पढ़ भी सकते हैं वीडियो को पॉज करके। हाँ, मुझे पता है आप लोग पॉज नहीं करेंगे, आगे बढ़ेंगे, लेकिन एक दो लोग भी चाहें तो पॉज करके पढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न है कि एक प्रसिद्ध यात्री इब्न बतूता डैश डैश का मूल निवासी था। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है परीक्षाओं के लिए। तो ये जो इब्न बतूता था ये आपके मोरक्को का निवासी था, जो कि अफ्रीका महाद्वीप का पश्चिमी देश है। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। कब ये आया था? तो तेरह सौ चौंतीस में, उस समय जो हमारी तुगलक डायनेस्टी थी उनके समय ये आया था। शासक कौन थे? तो शासक थे मोहम्मद बिन तुगलक। ध्यान रखिएगा, मोहम्मद बिन तुगलक के समय में इब्न बतूता मोरक्को से तेरह सौ चौंतीस में आया था। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि A S C double I अंग्रेजी वर्णों की संख्याओं को तौर पर निरूपित करने के लिए एक कोड है, इसका पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम होता है American standard code for information interchange. क्या नाम है? American standard code for information interchange इसका पूरा नाम है। तो ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो बस आपको बस ध्यान रखना है कि इसका पूरा नाम क्या है। वैसे यह एक प्रकार का हमारा इंफॉर्मेशन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने के लिए कम्युनिकेशन का एक माध्यम है। तो ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हुमायूं नामा डैश डैश द्वारा लिखी गई थी। तो ध्यान रखेंगे भैया, जो हुमायूं नामा थी ये इनकी बहन ने लिखा था, जिनका नाम था गुलबदन बेगम। क्या नाम था? इनकी बहन गुलबदन बेगम ने इसको लिखा था। ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। तो टर्की भाषा में लिखी गई ये किताब है और गुलबदन बेगम ने इसको लिखा था, जो कि बाबर की पुत्री थी और हुमायूं की थी बहन। अच्छा, कई बार आपके जो हुमायूं हैं उनके मकबरे के बारे में भी पूछा जाता है, क्योंकि ये आपका यूनेस्को हेरिटेज साइट है। तो ध्यान रखेंगे, हुमायूं की जो वाइफ थी बेगा बेगम, इन्होंने पंद्रह सौ अट्ठावन में इसके निर्माण की शुरुआत करवाई थी, जो कि हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है। तो ऑप्शन फिलहाल हुमायूं नामा लिखा था गुलबदन बेगम ने। अगला प्रश्न है कि जीएसटी भारत में अधिरोपित एक अप्रत्यक्ष कर है, जीएसटी का पूरा नाम क्या है? तो बिल्कुल आसान सा प्रश्न है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स इसका पूरा नाम है। तो सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कावेरी जल विवाद डैश डैश के बीच स्थित है। तो कावेरी जल विवाद की बात करें तो ये आपके हैं कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में। किसके बीच में है? कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दो हज़ार बीस में जो भारत का गणतंत्र दिवस हुआ था उसके समारोह में मुख्य अतिथि कौन थे? तो ये थे ब्राजील के राष्ट्रपति। बहुत सारे परीक्षाओं में ये प्रश्न ऑलरेडी पूछा जा चुका है। नाम इनका था जेयर बोल्सोनारो। क्या नाम था? जेयर बोल्सोनारो इनका नाम था। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, पहली बार जब हमारा रिपब्लिक डे का परेड हुआ था तो उसमें इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो थे मुख्य अतिथि। इससे पहले जो दो हज़ार उन्नीस वाला था उसमें थे आपके दक्षिण अफ्रीका के सिरिल रामाफोसा और 2021 में कोविड के कारण कोई मुख्य अतिथि नहीं था। तो ऑप्शन यहाँ पर डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न। यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है ये आपको फ्रांस की राजधानी पेरिस में मिलेगा। ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा पेरिस में ही आपको OECD का हेडक्वार्टर भी मिलेगा और पेरिस में भी आपको इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का भी हेडक्वार्टर मिलेगा। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन यहाँ पर पेरिस हो जाएगा करेक्ट। बाकी यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई थी। यूनेस्को के जो भी हेरिटेज साइट हैं उनकी भी वीडियो मैं बना चुका हूं, आई बटन पर आपको मिल जाएगी, तो वहां से देख सकते हैं। अगला प्रश्न है कि यूनेप के द्वारा विश्व पर्यावरण दिवस 2020 के आयोजन निम्नलिखित में से किस देश में किया गया था? तो ये आयोजन हुआ था कोलंबिया में। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। और विषय क्या था? तो टाइम फॉर नेचर था इसका विषय। तो ध्यान रखेंगे कोलंबिया में हुआ था, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 8 नवंबर 2016 को जब विमुद्रीकरण की घोषणा हुई थी तो उस समय भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन थे? तो भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर थे, नाम इनका है उर्जित पटेल। आपको पता होगा कि 1000 और 500 के जो नोट थे उनको यहाँ पर बंद कर दिया गया था। उसके बाद में आपके 500 के जो नोट हैं उनको जारी किया गया नए रूप में और 1000 के नोट को परमानेंट यहाँ पर बंद कर दिया गया था और 2000 के नए नोट जारी हुए थे। तो उर्जित पटेल उस समय गवर्नर थे। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2020 के अनुसार भारत में उच्च न्यायालयों की कुल संख्या कितनी है? तो ध्यान रखिएगा हमारे देश में टोटल हाईकोर्ट की संख्या है 25। कितनी है? 25 है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा यूरेनियम के खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो यूरेनियम के खनन की बात करते हैं तो आपकी जो जादूगोड़ा की माइन है झारखंड में, ये यूरेनियम के लिए फेमस है, तो सी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, इसके अलावा एक तुम्मल पल्ले नाम की भी माइन है, ये भी हमारे यूरेनियम के लिए फेमस है। आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा यूरेनियम का उत्पादन होता है हमारे देश में। और ध्यान रखिएगा कि दुनिया में सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है कजाकिस्तान, जबकि यूरेनियम का जो सबसे ज़्यादा भंडार है वो आपको ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जादूगोड़ा हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? अब देखिए अगर इस प्रकार से बड़ा देश पूछा जाए तो यहाँ पर ये मेंशन बिल्कुल नहीं है कि जनसंख्या के अनुसार बात हो रही है या क्षेत्रफल के अनुसार बात हो रही है। तो जाहिर सी बात है एक ही ऐसा देश है जो कि जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों में सबसे बड़ा है और इस देश का नाम है ब्राजील। क्या नाम है? ब्राजील इसका नाम है। तो ध्यान रखिएगा ब्राजील दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का एरिया और जनसंख्या दोनों के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा है। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। अब देख सकते हैं कि एरिया की बात करते हैं तो ब्राजील के एरिया 8.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है और जनसंख्या की बात करते हैं तो 21 करोड़ से इसकी जनसंख्या ज़्यादा है।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो देख सकते हैं गोदावरी, महानदी और कृष्णा, ये जो तीनों नदियां हैं ये हमारी जाकर के गिरती हैं बंगाल की खाड़ी में। तापी नदी की बात करें जो मध्य प्रदेश से निकलती है बैतूल की पहाड़ियों से, ये जाकर के गिरती है अरब सागर में, तो बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने डैश डैश में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सत्र की अध्यक्षता की थी। बिल्कुल आसान सा प्रश्न है। 1924 में ये अधिवेशन हुआ था, कहां पर? कर्नाटक के बेलगाम में, और इसकी अध्यक्षता की थी गांधी जी ने, तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सीरीज में चार प्रतिरोध जिनमें से प्रत्येक एक वन बाई फोर ओम का है, यानी कि एक बटे चार ओम का है, इसका उपयोग करते हुए आप अधिकतम कितना प्रतिरोध बना सकते हैं? तो सीरीज में जोड़े गए हैं, सिंपल सा मतलब होता है one by four, one by four और वन बाई फोर और वन बाई फोर, यानी कि चारों को आप जोड़ देंगे, आंसर आपका आ जाएगा वन ओम। क्या होगा? एक ओम हो जाएगा, तो बी होगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ब्रायोफाइटा निम्नलिखित में से किस वनस्पति से संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा, जब हम लोग ब्रायोफाइटा की बात करते हैं तो कई बार जो हमारा प्लांट किंगडम होता है उसके एम्फीबियन के रूप में भी ये जाने जाते हैं। एम्फीबियन का मतलब क्या है? उभयचर। उभयचर का सिंपल सा मतलब होता है कि ऐसी वनस्पतियां जो कि हमारी पानियों में, पानी में उग सकती हैं या फिर आपके जमीन पर भी हो सकती हैं, उन्हें हम लोग कहते हैं ब्रायोफाइटा। और जो आपका मार्केंसिया है ये इसी प्रकार का एक प्लांट है जो कि पानी और स्थल दोनों में मिलेगा, तो डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत का जो केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये संस्थान आपको लखनऊ में मिल जाएगा, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं उन्नीस सौ इक्यावन में सी एस I R की लैब के रूप में इसकी स्थापना हुई थी और लखनऊ में ये आपको देखने को मिलेगा, तो डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पाइथन क्या है? अब देखिए पाइथन अजगर मत टिक कर दीजिएगा, पाइथन हमारी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है। क्या नाम है? यह एक प्रोग्रामिंग भाषा है और इसका जो आविष्कार है वो उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। नाम इनका है गाइडो वान रोसम। क्या नाम है? गाइडो वान रोसम के द्वारा इसको डिस्कवर किया गया था। तो ऑप्शन यहाँ डिस्कवर क्या मतलब इन्वेंट किया गया था, तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि लोकसभा और राज्यसभा की जो संयुक्त बैठक होती है इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो जब किसी बिल को यहाँ पर पास करवाना होता है उस लिए दोनों सदन की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। अनुच्छेद 108 का उपयोग करते हैं राष्ट्रपति। और ध्यान रखिएगा कि ये जो हमारा संयुक्त बैठक होता है इसकी अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा की जाती है, तो डी होगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है आपके सामने कि निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति की दृष्टि को सही करने के लिए किस प्रकार के लेंस की आवश्यकता होती है। तो ध्यान रखेंगे ये जो लेंस है इसे कहा जाता है डाइवर्जन लेंस। क्या? डाइवर्जेंस लेंस। और डाइवर्जेंस लेंस के बारे में आप सभी को पता होगा कि जो हमारा कॉन्केव लेंस होता है वो आपके किरणों को डाइवर्ज करता है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा यूनेस्को विश्व धरोहर नहीं है। इसके ऊपर मैंने बताया कि वीडियो बना चुका हूं, आई बटन पर आपको मिलेगी, देख सकते हैं। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र वाली ये बिल्कुल है, सूर्य मंदिर कोणार्क वाला ये भी है, रानी की वाव आपके गुजरात में है ये भी है, लेकिन जो जंतर मंतर आपका यूनेस्को में शामिल है वो आपको मिलेगा जयपुर में। कहाँ पर है? जयपुर में है। और ये जंतर मंतर आपका है नई दिल्ली में। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। बाकी जंतर मंतर के बारे में आपको ध्यान रखना है कि यह एक आपकी वेधशाला है, यानी कि ऑब्जर्वेटरी है। 1734 में इसका निर्माण कंप्लीट हो गया था। और जंतर मंतर की बात करें तो जयपुर के अलावा दिल्ली, वाराणसी, मथुरा और उज्जैन में भी मिलेगा, लेकिन जयपुर वाला यूनेस्को में शामिल है, तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग कौन सी है। अब इस प्रश्न के ऊपर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे। देखिए पता होगा आपको कि पिछले साल जो हमारे पीएम नरेंद्र मोदी साहब हैं उन्होंने अटल टनल का उद्घाटन किया था। कहां पर? आपके हिमाचल प्रदेश में। तो अटल टनल की बात करते हैं तो दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित ये हाईवे टनल है, ठीक है। इसकी टोटल लंबाई है 9.02 किलोमीटर। तो इस ऑप्शन में तो आपका अटल टनल हो जाएगा करेक्ट। लेकिन मान लीजिए अटल के साथ साथ यहाँ पर आपका श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल होता या चेनानी नासरी सुरंग होता तो आपका उत्तर यहाँ पर बदल जाता। फिलहाल इसमें हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अब यहाँ पर आइए मैं आपको दिखाता हूँ। चेनानी नासरी सुरंग की बात करें तो इसकी टोटल लंबाई है 9.20 मीटर, जबकि अटल टनल की बात करें तो इसकी लंबाई है 9.02 मीटर। देखिए 20 है, यहाँ पर 02 है, जाहिर सी बात है ये थोड़ा सा हमारा बड़ा है और ये आपके एन एच फोर्टी फोर पर स्थित है। तो सबसे बड़ा हाईवे का टनल आपका चेनानी नासरी है, सबसे ऊंचाई पर स्थित हाईवे का टनल तो ये हमारा अटल टनल है। लेकिन ऑप्शन में अगर आपको ये नहीं मिलेगा तब आप अटल को करेंगे टिक। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2017 में इसरो ने एक ही उड़ान में डैश डैश उपग्रह लॉन्च करके इतिहास रचा था। तो ध्यान रखेंगे इसरो ने लॉन्च किया था 104 सैटेलाइट, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। फिलहाल के लिए आपको यह भी ध्यान रखना है कि इसरो के द्वारा P S L V C thirty seven rocket का यहाँ पर यूज हुआ था। हालांकि इस साल जो एलोन वाली कंपनी है स्पेस एक्स, स्पेस एक्स ने एक सौ तिरालीस सैटेलाइट को लॉन्च किया एक साथ में और इसरो के इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। तो फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नींबू के रस का रस का पीएच मान लगभग डैश डैश होता है। तो नींबू की अगर हम लोग रस की बात करते हैं भैया तो ये आपका होता है अम्लीय।
ठीक है, अम्लीय मतलब वो अमल नहीं मैं बात कर रहा हूँ, अम्ल का मतलब होता है एसिड। तो इसका पीएच हो जाएगा दो, बाकी सारे पीएच आप देख सकते हैं ये बेस बेस के हैं, तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। हाँ भैया सात न्यूट्रल है, बाकी बारह और नौ आपके बेस के हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित मानव रोगों में से कौन सा रोग बैक्टीरिया के कारण होता है? तो जाहिर सी बात है बैक्टीरिया से आपका टाइफाइड होता है। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक बार फिर से आपके लिए सारे जो वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और फंगस से होने वाले डिसीज है उनका नाम लिखा है। तो वीडियो को पॉज आप जरूर करिए यहाँ पर और इनको एक बार पॉज करके पढ़ लीजिए। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है? बिल्कुल आसान सा है, ब्रह्मोस नाम की जो मिसाइल है ये एक सुपर सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। और इसके बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा कि ध्वनि की गति से ज़्यादा स्पीड में ये ट्रैवल कर सकती है। भारत ने ब्रह्मपुत्र नदी के नाम पर और रूस की मोस्कवा नदी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। रूस के सहयोग से हमने इसको बनाया है। 290 किलोमीटर इसकी रेंज होती है, हालांकि अब इसको बढ़ा करके 450 किलोमीटर किया गया है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2020 की जानकारी के अनुसार भारत के शिक्षा मंत्री कौन हैं? तो उस समय हमारे शिक्षा मंत्री थे डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक साहब, लेकिन अब आपके हैं यहाँ पर धर्मेंद्र प्रधान। कौन है? धर्मेंद्र प्रधान, जो कि पहले स्टील मंत्री थे, ये अब आपके हैं इस समय शिक्षा मंत्री। तो फिलहाल यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में जो सांप्रदायिक चुनाव प्रणाली है वो सबसे पहले डैश डैश द्वारा शुरू की गई थी। तो इसको शुरू किया था मार्ले मिंटो रिफॉर्म के द्वारा, जो कि 1909 में आया था। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा हमारे यहाँ पर जो कम्युनल इलेक्टोरल सिस्टम है इसको सबसे पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया था 1909 में, तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है इंटेल कोर आई नाइन एक प्रकार का क्या है? अब इंटेल कंपनी की बात हो तो बस आप समझ जाइए कि इंटेल कंपनी हमारी प्रोसेसर ही बनाती है। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो इंटेल भी अमेरिका की एक कंपनी है और इसी साल इसके नए सीईओ भी बने हैं, जिनका नाम परीक्षा में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। उनका नाम है पैट गेलसिंगर। तो ये नाम भी आप लोग ध्यान रखेंगे, सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि समग्र शिक्षा स्कूली शिक्षा के लिए एक योजना है जो डैश डैश के लिए है। तो ध्यान रखिएगा ये जो आपकी योजना है ये प्री नर्सरी से बारहवीं तक के लिए है। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। तो 4 अगस्त अभी 2021 को इसको लॉन्च हुआ है, किया गया है। नई शिक्षा जो आपकी नीति आई थी पिछले साल, उसके दौरान इसकी घोषणा हुई थी। तो नाम इसका है समग्र शिक्षा, डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध गीत गोविंद नाम की जो पुस्तक है इसको किसने लिखा है? तो गीत गोविंद पुस्तक की बात करें तो इसे लिखा है जयदेव साहब ने। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप देख सकते हैं जयदेव साहब के द्वारा लिखी गई यह एक पुस्तक है जिसमें इन्होंने कृष्ण और जो हमारी राधा जी हैं उनके बारे में स्टोरी को मेंशन किया है और ये आपके ट्वेल्व बारह अध्यायों में है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का मेंबर नहीं है? तो ध्यान रखिएगा जो हमारा अफगानिस्तान देश है ये आपके सार्क का मेंबर है। अच्छा, मेंबर है तो चीन, मॉरिशस, म्यांमार आपके सार्क के मेंबर नहीं है। टोटल सार्क में आठ मेंबर आपको मिलेंगे। हालांकि इसकी जो स्थापना है वो उन्नीस सौ पचासी में हुई थी और हेडक्वार्टर आपको मिलेगा काठमांडू में। तो देख सकते हैं अफगानिस्तान, उसके बाद में बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका, ये सारे सार्क के सदस्य देश हैं। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एंट्रिक्स कॉरपोरेशन लिमिटेड बेंगलुरु क्या है? तो अगर हम लोग बात करें तो ये इसरो की मार्केटिंग शाखा है। उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना हुई थी। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ बानवे को स्थापना हुई थी और मुख्यालय इसका भी आपको बेंगलुरु में ही देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है कि कैबिनेट मिशन किस वर्ष भारत में आया था? तो कैबिनेट मिशन ये आया था उन्नीस सौ छियालीस में चौबीस मार्च के दिन दिल्ली में। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। देख सकते हैं कि चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस को ये कैबिनेट मिशन आया था। और ध्यान रखिएगा इसके मेंबर के नाम कई बार पूछे जाते हैं, तो स्टैफोर्ड क्रिप्स, पैथिक लॉरेंस और एवी अलेक्जेंडर, ये तीन लोग थे जो कि इसमें शामिल थे। और मुख्य रूप से इनका काम यही था कि हमारे यहाँ पर ये लोग आए और किस प्रकार से हमारे यहाँ पर सत्ता को सौंपा जाएगा या भारत का संविधान का निर्माण होगा, उसके बारे में इन्होंने रिकमेंडेशन दिया था। तो इस प्रकार से दूसरे सेट में भी जो आपके अस्सी प्रश्न थे उनको हमने डिस्कस कर लिया है। इसकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर मैंने पहले ही भेज दी है, तो वहां से आप लोग टेलीग्राम से पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, और सबसे जरूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत। और वीडियो अगर आपने यहाँ तक देखा है तो नीचे लिखिएगा yes I can do it.